हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in Hindi में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 के बारे में। ये क्या है और इसकी पूरी जानकारी क्या है। स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 में ये बताया गया है कि इस अधिनियम के अंतर्गत कौन शादी कर सकता है और इसके अंतर्गत शादी की शर्तें यानी कि कंडीशन क्या होंगी। हमारे देश में हिंदू मैरिज एक्ट 1955 और मुस्लिम पर्सनल law बोर्ड के अलावा भी एक अधिनियम है जिसके अनुसार शादी की जा सकती है और वो है स्पेशल मैरिज एक्ट 1954। हिंदू मैरिज एक्ट के अंतर्गत जहां दो बालिग हिंदू शादी कर सकते हैं, वहीं मुस्लिम पर्सनल law बोर्ड के अंतर्गत इस्लाम धर्म के दो लोग निकाह कर सकते हैं। लेकिन स्पेशल मैरिज एक्ट इस दोनों से अलग है। इस अधिनियम के अंतर्गत किसी भी धर्म के दो लोग आपस में शादी कर सकते हैं। इस अधिनियम की खास बात यह है कि शादी करने वाले अलग-अलग धर्म के लोगों को अपना धर्म बदलने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसमें दोनों का अपना धर्म शादी के बाद भी बना रहता है। शादी चाहे किसी भी तरीके से हुई हो, शादी के बाद पत्नी को वे हर कानूनी अधिकार मिल जाते हैं जिन अधिकारों की वो हकदार होती है। चलिए बात करते हैं कि स्पेशल मैरिज एक्ट के अंतर्गत किस तरह से शादी कराई जाती है। इस अधिनियम के अंतर्गत लड़का और लड़की पहले से शादीशुदा नहीं होने चाहिए। लड़का और लड़की दोनों बालिग होने चाहिए और दोनों की मानसिक स्थिति जो होती है, यानी कि मेंटल स्टेटस जो है वो बिल्कुल ठीक होना चाहिए और शादी करने लायक होने चाहिए, ताकि वो दोनों आपस में शादी करने की सहमति दे सकें। तो इस अधिनियम के अनुसार वे शादी कर सकते हैं। शर्त ये भी है कि यदि दोनों हिंदू हैं तो वो दोनों प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में नहीं होने चाहिए। ये अधिनियम प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप की बात करता है तो ये कहता है कि वो दोनों आपस में भाई बहन ना हों, बुआ मौसी आदि के रिलेटिव ना हों, और वो दोनों सपिंडा रिलेशनशिप में भी नहीं आने चाहिए, जैसे कि पिता की पांच पीढ़ी से और माँ की तीन पीढ़ी से होते हैं। अगर दोनों इस रिलेशनशिप में आते हैं तो शादी मान्य नहीं होगी और इस तरह की शादी को कानूनी तौर पर शून्य माना जाएगा। इस अधिनियम के अंतर्गत एक भारतीय विदेशी के साथ भी शादी कर सकते हैं। शादी के जो भी इच्छुक जोड़े हों उनको अपने इलाके के एडीएम ऑफिस के शादी की अर्जी दाखिल करनी होती है। इन दोनों को ये एफिडेविट देना होता है कि दोनों बालिग हैं और बिना किसी दबाव में ये शादी कर रहे हैं। दोनों का फिज़िकली वेरिफिकेशन कर उन्हें एक महीने बाद का टाइम दे दिया जाता है और नोटिस बोर्ड पर एक नोटिस लगा दिया जाता है कि ये दोनों शादी करने वाले हैं और अगर किसी को इससे आपत्ति है तो वो बता सकता है।
नोटिस पीरियड के बाद दोनों को एडीएम के सामने पेश होना होता है। गवाहों के सामने मैरिज रजिस्ट्रार उनसे शपथ दिलवाता है और फिर शादी का सर्टिफिकेट जारी कर दिया जाता है। चलिए बात करते हैं कि स्पेशल मैरिज एक्ट के अंतर्गत आपको किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। शादी के समय वर की उम्र 21 वर्ष होनी चाहिए और वधू की उम्र 18 वर्ष पूरी होनी चाहिए। समान या अलग धर्म के प्रेमी इस स्पेशल मैरिज एक्ट के अंतर्गत एक दूसरे से शादी कर सकते हैं और दोनों को अपना धर्म बदलने की भी ज़रूरत नहीं होती है। ये शादी कोर्ट में सब डिविजनल मजिस्ट्रेट या फिर एडिशनल मजिस्ट्रेट के द्वारा कराई जाती है। स्पेशल मैरिज एक्ट के अंतर्गत कराई जाने वाली मैरिज के अंतर्गत पंडित, मौलवी, पादरी या फिर किसी भी तरह के ग्रंथ शामिल नहीं किए जाते। इस अधिनियम के अंतर्गत जो शादी होनी होती है उसके लिए तीन गवाहों का होना जरूरी होता है। इसके अलावा चलिए अब बात करते हैं कि अगर दोनों हिंदू रीति रिवाजों से शादी करना चाहते हैं और इस शादी को रजिस्टर करवाना चाहते हैं तो उन्हें क्या करना चाहिए। जैसा कि इस अधिनियम में बताया गया है कि दो बालिग शादी करने के योग्य होते हैं, शादी कर सकते हैं। इसमें से कोई भी पहले से शादीशुदा नहीं होना चाहिए। अगर शादीशुदा था तो वो डाइवोर्सी होना चाहिए। अगर पहली पत्नी या पति अभी जीवित हैं या दोनों तलाकशुदा हैं तो शादी कर सकते हैं। शादी हिंदू रीति रिवाज से अलग या फिर मंदिर में हो सकती है। मंदिर में हुई शादी के बाद मंदिर के पुजारी द्वारा जो शादी का सर्टिफिकेट जारी किया जाता है, मैरिज के बाद इस मैरिज को कानूनी रूप से रजिस्टर करने के लिए दोनों को मैरिज सर्टिफिकेट के लिए आवेदन करना होता है, जिसमें उन्हें इस मैरिज से रिलेटेड शादी का कार्ड की कॉपी और शादी की फ़ोटोग्राफ या फिर दूसरी रिलेटेड चीज़ों के डॉक्यूमेंट्स देने होते हैं। उस वक्त अगर दोनों में से किसी को अपना सरनेम बदलना होता है तो वो बदल सकते हैं। मैरिज रजिस्ट्रार शादी को रजिस्टर कर सर्टिफिकेट को जारी कर देता है। हिंदू मैरिज एक्ट के अनुसार की गई मैरिज के अनुसार जो पत्नी है उसको अपने पति की संपत्ति में हिंदू सक्सेशन एक्ट के अनुसार ही अधिकार मिलता है। उसके अलावा मुस्लिम पर्सनल law के अंतर्गत किए गए निकाह में पत्नी को पति की संपत्ति में मुस्लिम पर्सनल law के अनुसार अधिकार दिए जाते हैं। और स्पेशल मैरिज एक्ट के अंतर्गत की जाने वाली जो मैरिजेज होती हैं, पत्नी को पति की संपत्ति में इंडियन सक्सेशन एक्ट के अनुसार अधिकार दिए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने जाना कि स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 क्या है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.